Hello guys and welcome back to your very own channel Pariksha Drishti, परीक्षाओं पर पैनी नजर। जैसा कि आप लोगों ने मुझे बताया था कि figure of speech को लेकर आप लोगों को बहुत ज़्यादा डाउट्स रहता है, क्योंकि क्लैरिफाई करना बहुत ज़रूरी रहता है, बिकॉज उसमें बेस ही स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तो आप उसमें आगे और चीज़ें नहीं समझ सकते। तो सबसे पहले जिस बारे में हम डिस्कस करना चाहते हैं कि figure of speech होता क्या है, ठीक है। Figure of speech पे ही हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे। तो figure of speech के बारे में जान लेते हैं क्या होता है। Figure of speech are a special language tools, ठीक है। ये एक स्पेशल लैंग्वेज टूल्स होते हैं जिसमें कि क्या होता है, जब जितना ज़्यादा उसको सुंदर बनाने के लिए जो भी लेख लिख रहा है लेखक, उसको और ज़्यादा सुंदर बनाने के लिए क्या किया जाता है, इन शब्दों का यूज़ किया जाता है, इन टूल्स का यूज़ किया जाता है by poets and other writers to make their writing more colourful, ठीक है। The various figure of speech जो, मल्टीपल टाइप्स के हमने देखे हैं figure of speech, लेकिन वो सारे के सारे आपके पढ़ने में नहीं है। जो आपको पढ़ने हैं वो मैं आपको बता दूंगी कौन-कौन से आपको पढ़ने हैं। जो वेरियस figure of speech हैं can add drama, detail and depth of the poetry. Poetry की या उसमें जो पोएट्री हो गया, ड्रामा में भी आपको देखने मिलता है, प्ले में भी देखने मिलता है कि जितने ज़्यादा उसमें figure of speech दिया जाता है उतनी ही ज़्यादा आप उसमें इमोशंस फाइंड आउट कर सकते हैं। That is why figure of speech are being used as a tool by the poets or dramatists or other people. Okay, so to make their writing more cheerful and emotional. Okay, okay, let's begin with the things with the common one. जो commonly used figure of speeches होते हैं वो कौन-कौन से हैं? Alliteration हो गया, Assonance हो गया, कॉन्सोनेंस हो गया, Onomatopoeia हो गया, Personification हो गया, Simile हो गया, Metaphor हो गया, इमेजरी हो गया, Hyperbole हो गया। वैसे तो देखा जाए तो इसके और भी कई टाइप के, अ, दिए जाते हैं, कौन-कौन से वो हो सकते हैं वो मैं आपको दिखा देती हूँ। आपका है Alliteration, Antithesis, जो मतलब आपको कई इसमें से हैं जो आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। जो आपको पूछे जाएंगे वो कौन से हैं वो भी मैं बताऊंगी। Alliteration हो गया, antithesis, apostrophe, consonance, euphemism, exclamation, hyperbola. उसके अलावा कौन सा है नेक्स्ट, इन्वर्जन हो गया, इंटेरोगेशन हो गया, Irony हो गया, Metaphor हो गया, Onomatopoeia हो गया, Personification है, Pun है, रिपीटिशन है और Simile है। इतने टाइप के figure of speech actually use किए जाते हैं, लेकिन जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो मोस्टली आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, वो कौन से होते हैं? वो आपके हो जाएंगे, पहला तो Simile है जो कि आपको याद करना है, दूसरा हो गया Metaphor, Onomatopoeia हो गया, Personification हो गया, उसके अलावा Hyperbola हो गया और, आ, इसमें से Apostrophe हो गया और Alliteration, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको याद करनी है। और अगर आप इसको और शॉर्टकट में याद रखना चाहते हो कि कौन-कौन सी चीज़ें आपको पढ़ने वाली हैं तो आप याद कर सकते हो शैम्पू, ठीक है। शैम्पू का मतलब क्या हो गया, एस से हो गया आपका Simile, एच से आपका क्या हो जाएगा, हाइपरबोला। ए से आपका Alliteration हो जाएगा या फिर Apostrophe आप कह सकते हो। Apostrophe जबकि आपके में कम पूछा जाता है, आपके में Alliteration ही ज़्यादा आता है, यानी कि पुनरावृत्ति जो होती है। फिर आता है एम से Metaphor, पी से आ जाता है आपका Pun, ओ से आपका आ जाता है Onomatopoeia और ओ से आपका आ जाता है ऑक्सीमोरोन, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। आपके मैं पे, पेपर सॉल्व करवा रही थी, प्रैक्टिस करवा रही थी, तो ऑक्सीमोरोन का विरोधाभास, ठीक है। तो इस तरह से ये आपके रहेंगे। मैं चाहिए तो आप बस शैम्पू याद रख लीजिएगा, मेन चीज़ ये है आपकी कि हाँ आपके एग्जाम में क्या क्या आने वाला है, ठीक है। शैम्पू से ही सारे के सारे आपके जुड़े हुए हैं। ओके, नेक्स्ट थिंग कि जो हम लोग इसमें सबसे पहले पढ़ने वाले हैं वो है Simile, ठीक है। Simile को हम थोड़ा सा देख लेते हैं क्या है। डेफिनेशन इसकी क्या है, a simile is a figure of speech comparing two unlike thing often introduced with the words like और एज, ठीक है। जब दो अनलाइक थिंग्स को, ठीक है, जो आ, मतलब एक दूसरे से काफ़ी भिन्न है मगर फिर भी, भी उनको क्या किया जाता है, एक दूसरे से भिन्न है फिर भी, भी क्या किया जा रहा है, यहाँ पे कंपैरिजन किया जा रहा है। क्या किया जा रहा है, कंपैरिजन किया जाता है। तब उसमें क्या होता है, यहाँ पे हम Simile का प्रयोग करते हैं। लेकिन कब, जब उसमें लाइक या फिर एज का, एज जैसे वर्डों का या फिर सच एज भी हो गया, इस तरह के वर्ड्स जब उसमें यूज़ किए जाते हैं दो चीज़ों को कंपेयर करने के लिए, तब हम क्या कहते हैं, उसे कंपैरिजन कहते हैं। और वहाँ पे हमारा कौन सा figure of speech लगता है, Simile लगता है। इसके एग्जाम्पल्स और देख लेते हैं ताकि इसको और अच्छे से हम समझ सकें। Example, she swims like a fish, वो मछली की तरह तैरती है। तो यहाँ पे क्या है, लाइक का यूज़ करके लड़की को फिश से कंपेयर किया गया है। He is as hairy as a gorilla, उसके वो उसके ऊपर इतने बाल हैं जैसे मानो वो गोरिल्ला हो, ठीक है। तो यहाँ पे गोरिल्ला और ही को कंपेयर किया गया है, मतलब उस इंसान को कंपेयर किया गया है with the help of the word using as. Peter laughs like a hyena, यहाँ पे पीटर की हँसी को हाइना की जो आवाज़ होती है, जो साउंड निकालता है ना, उससे कंपेयर किया गया है with the help of like. Mister John is as wise as an owl, Mister John को यहाँ पे आउल की तरह या आउल के इंटेलिजेंस के साथ कंपेयर किया गया है। उनकी जो वाइजनेस है, जो उनकी आ, सोच है, जो उनकी बुद्धिमत्ता है, उसको आ, बराबरी किया गया है with the help of using as. Allow me it's as easy as A B C, ठीक है। यहाँ पे क्या है, किसी भी चीज़ को ऐसे बताया गया है जैसे आप ए बी सी को याद करते हो, which is very easy, A to Z जब आप याद करते हो तो उसको इट्स को यहाँ पे ए बी सी से कंपेयर किया गया है with the word as. Because I was embarrassed my face was as red as a ripe tomato.
यानी कि जब शर्म आती है तो उस टाइम पे जो हमारा फेस होता है वो बिल्कुल रेड लाइक अ टोमेटो हो जाता है, मतलब टोमेटो जैसे रेड होता है। इसी तरह एम्बेरसमेंट के कारण जब किसी का चेहरा लाल हो जाए तो उसका कंपैरिजन भी किया गया किया गया है, टोमेटो से कंपेयर किया गया है फेस को with the help of as, और इसमें कॉमन चीज़ क्या है, रेड। ठीक है, my love is like a red red rose. यहाँ पे क्या किया गया है, अगेन लाइक की मदद से यहाँ पे प्यार को लाल गुलाब से कंपेयर किया गया है। The world is like a stage, जो हमारी दुनिया है वो एक तरीके से स्टेज से कंपेयर की गई है with the word using like. And she got a neck like a pipe, तो यहाँ पे गर्दन को पाइप से कंपेयर किया गया है with the using word like. तो होपफुली आप लोगों को ईजिली यहाँ पे समझ में आ जाएगा कि जब भी आप किसी भी सेंटेंस में, हो सकता है आप पोएम पढ़ें उसमें भी आप लाइक या फिर एज, सच एज इस तरह से वर्ड्स ढूंढेंगे, तो वहाँ पे जब भी आपको दिखेगा समझ जाना कि वहाँ पे Simile यूज़ किया गया है as a figure of speech. Okay, तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं जब मैं आपको इसके आगे के बाकी की जो figure of speech one by one. And for today thank you for all.